व्कम ब ot방 एक से एक स्ट्रॉंग फोकेमॉं एक सट्रॉंग फिर करने वाले पहले यह मेरेंट ने वालत हो सकता है तो मगरी ना करो तो तुम अपनी रैंकिंग भी बताना बेसिक लिए हम पोकेमॉन टीम रैंक कर रहे ना कि उस खोद चांपियन को यह चीज ज़्याद रखना बाकि हाँ लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करते हैं अगर पसंद आती है वीडियो अब स्टार्ट करते हैं ओके तो सबसे पहले हम सारे के सारे पोकेमॉन चैंपियन की टीम को देख लेते हैं उसके बात में हम रैंक करेंगे सबसे पहले आता है कैंटो और जोटो तोनों का चैंपियन यानि की लैंस अब लैंस की जो पोकेमॉन टीम में वह भाई 6 पोकेमॉन यह हैं तो यह काफी बड़िया और पावर्फुल सा फॉस्ल को dispel यह भी काफी एलफ करता है इसकी टीम में सही में एक next आता है चार हिजार्ट ये भी भाई काफी जारा powerful है यार सहीम है तो हाँ ये है भाई total 6 Pokemon की टीम यहाँ पे भाई Lance की टीम actually काफी बढ़ी है क्योंकि 3 Dragonite से उसको कोई नुकसान नहीं हो रहा उल्टा भाई टीनों के 600 से जारा stats होते हैं बहुत जारा beast है तीनों तो overall team काफी बढ़ी है next आता है यहाँ पे Hoenn का champion Stephen Stephen का भाई team में सबसे पहला जो Pokemon है वो है उसका Metagross जो कि उसका सबसे main सबसे iconic सबसे strongest Pokemon है यार सहीम है इसकी power level तो भाई बिलको next level है यार यह मेगा evolve तक हो सकता है और मेगा evolve के बाद इसकी stat 700 चले जाता है legendary जितने भाई बहुत beast है यार सहीम है यह next आता है Skarmory यह भी काफी ज़दा powerful है और काफी तेजी से हमला कर सकता है next आता है Clay Doll यह भी आर काफी खतरना के और HP की वैसे काफी टाइम सर्वाइब करता है बैटल में next है Agron इसकी power भी हमने काफी बार देखिए और काफी बढ़िया है यह भी next यहाँ पे आता है Cridally यह Pokemon मुझे उतना पसंद निये लेकिन हाँ power wise उतना भी बेकार निया यह बढ बहुत लाजवाब है सबसे पहले आता है गार्चौम भाई बहुत ज़्यादा पावर्फुल है और अब यह मेगा एवॉल्व भी हो सकता है सोचलो भाई कितना next level है नेक्स्ट है इसकी माइलोटिक यह बहुत ज़्यादा पावर्फुल है और गेम्स के अंदर इसको हराना सबस्क्राइब होता है और मुव्स भी इसके पास काफी अलग अलग टाइप के होते हैं सिंतिया पर स्पिरिटूम भी काफी बढ़ी है नेक्स्ट है यहां पर सिंतिया की रोजरेड और लास्ट में अब यहां पर आता है सिंतिया का गैस्ट्रोडॉन यह तो भाई बहुत भी खतरनाक है नेक्स्ट आती है यहां पर युनोवा की चांपियन आईरस हम सब जानते हैं पहले यहां का चांपियन एलड़ दा लेकिन करेंटल यहां की चांपिया आईरस बन चुकी है आईरस की आर वैसे पोकेमॉन टीम पूरी हमने कभी देखी ने लेकिन फिर बीसकी यह टीम डेफिनिटली हो सकती है तबसे पहले आता है यहां पर ड्र्गर नाइट जो कि हम जानते हैं कितना पावर्फोल हमने इसको लिफी देखा है जब आईरस की ऐसे त्राइबन य होई थी आईरस का खतरना है सही में नेक्स्ट यहां पर आता है आईरस का हैक्सरस यह बहुत जाला स्ट्रॉंग बन गयाता है एक्सरस वाले फॉर्म में नेक्स्ट आता है आइरस का गार्चॉंप देखा तो नहीं कभी लेकिन हाँ युनोवा के अंदर उसके गिबल था जो कि अभी तक मुझे लगता है डेफिनिटली एवाल्व हो गया होगा क्योंकि अभी लेके जाएगी तब भी जीती होगी वाई च्यांपियन से एल्डर से जीती होगी तो डेफिनिटली मुझे लगता है गार्चॉंप उसकी टीम में होगा हाला कि हमने उसको देखा नहीं है अभी तक और नेक्स्ट यहां पर आता है आइरस का एक्सका ट्रेल यह भी एकदम क इसको बहुत अंडरेस्टिमेट करते दें लोग इतना स्ट्रॉंग नहीं मानते दे लेकिन जब से अनिमे के अंदर लांस को अरा दिया ना वाई सबका ओपी ज्यादा स्ट्रॉंग है इसकी टीम के छे पोकेमोन सबसे पहले आता है इसका हालूचा यह बहुत खतरनाक पोक यह नेक्स्ट यहां पर आता है आयरस का और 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 अनिमेक अंदर भी देखा है जहां पर इसने वाई ड्रागनाइट को जो लैंस का ड्रागनाइट तब उसको बहुत जड़ा अच्छी टक कर दीती हाला कि भाई यह हार गया ता बढ़ां स्टिल पावर्फुल यह काफी आता है यहां पर आता है डियांता को ऑवर्फुल अक्छी मरी आता है और यह यह व्यांता की टीव में काफी बढ़िया और लास्ट में आपर आती है गाडब बोर जो कि बिल्कुल में फोखिमान और यह में बहुत ज्यादा नेक्स्ट आता है अलोला का चांपियन जो कि यह अपना आश तो आश की इतनी सारी अचीवमेंट है सही में लेजेंडरिस तक वहारा रखा है नेक्स्ट आता है रावलेट भाई बिल्कुल छोटा बैकेट बड़ा दमागा टाइप है इतना खतर ना गया साही में फॉर्स स्टेज में थर्स स्टेज वालों को भी हाला देता है यहां पर नेक्स्ट आता है लाइक से एक अटाक जानते और बहुत तगड़ा फाइट करता आता है सही में नेक्स्ट यहां पर लास्ट में आता है मेल विटल जो कि एक मिसिकल पोकेमोन है और इसकी पावर वियार एकड़म नेक्स्ट लेवल है सही में लास्ट में आता है गलार का चैंपियन लियॉन अब लियॉन की पूरी पोकेमोन टीम है अनिमे के अंदर दिखा और नेक्स्ट यहां पर आता है उसका सिंड्रेस सिंड्रेस भी एक बहुत ज़्यादा पावरफुल पोकेमॉन है और अगर इसको लियॉन ने ट्रेन किया है तो पता नहीं भाई कैसे खतरनाक केक्स मारता हो गई है नेक्स्ट यहां पर आता है सेस्मिटॉड युनोवारीजन यहां पर लास्ट में आता है एजी स्लैच अटाकिंग और डिफेंस दोनों में बहुत ज़्यादा बड़िया पोकेमॉन है अब आती है रैंकिंग की बारी तो सबसे नीचे आती है लैंस की पोकेमॉन टीम टीम में एक से काफी तगड़े पोकेमॉन है लेकिन सबकी अब इससे उपर आती है बाई पोकेमॉन टीम काफी खतरनाक है और सारे जयादा हेल्थ वाली पोकेमॉन है टैंक पोकेमॉन है मतलब यार मारने में काफी टाइम लगेगा लेकिन वाटर टाइप पोकेमॉन चैक्ञ फिर वह मतलब पूरी टीम इसकी ऑल्मोस्ट वीक है वा सब आलागलग टाइप के पोकेमों सब भी थे और भाई मतलब काफी बढ़िया भी लड़ते तो यह रांक पर्फेक्ट रहेगी लियां की पोकेमों लेकिन मुझे लगता है भाई बाकी टीम जादा बेटर है लियॉन की टीम से लियॉन थोड़ा और अच्छी टीम बना सकता था अपने लिए नमबर टू पर आए कि डियांता की पोकेमॉन टीम यहां पर सारे पोकेमॉन की टाइपिंग भी काफी अलगा लगे अच्छी गासी और भाई सारे पोकेमॉन भी काफी मतलब स्ट्रॉंग है तो मेरा अकॉर्डिंग दियांता की टीम सबसे बेस्ट है अब मैंने पहले भी बोला था मेरा ओपीनियन है तुम्हारा अलग भी हो सकता है अगर अगरी नहीं करते तो कमेंट में बताना और तुम्हारी अकॉर्ड टीम ज्यादा अच्छी लगती है वाई मैंने बताई दिया सबकी टीम क्या है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर देना में लों को अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए